नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel Total Vacancy पर। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। जो भी हमारी बहनें एएनएम 10709 में आवेदन किए हैं, इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा, क्योंकि एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी BTSC Anm परमानेंट भर्ती के रिगार्डिंग में देने वाला हूँ। चाहे वो काउंसलिंग के नज़रिए से हो, चाहे वो मेरिट के नज़रिए से हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। साथियों, जैसा कि आपको पता है, एएनएम की भर्ती में करीबन तीस हज़ार लोगों को यहाँ पर काउंसलिंग में बुलाया जाएगा और इस वीडियो के माध्यम से ये जानकारी बताएंगे कि कौन से कैटेगरी में कंपटीशन ना के बराबर या फिर आप बोलिए बहुत ही ज़्यादा कम है, जिससे कि उन लोगों का चयन होना निश्चित तौर पर यानी कि नौकरी होना एकदम तय है। ऑफिशियली जानकारी के साथ आपको अपडेट बताएंगे। साथ ही में दोस्तों Mobile no. को लेकर के भी एक बड़ी अपडेट आप लोग को बताना है। कई सारे स्टूडेंट्स अभी तक नहीं जानते हैं, हो सकता है कि उससे आने वाले समय में आप सभी को दिक्कत का सामना करना पड़े। उसी कारण से अभी ही मैं आपको समझा देना चाहता हूँ सभी जानकारियाँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। जो भी चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों एक दरख्वास्त रहेगा कि वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, क्योंकि कल के डे, डेट में मैंने जब वीडियो बनाया था तो कई लोगों को समझ में नहीं आया था। देखिए जब आप स्किप करके नहीं देखोगे तो आपको सभी जानकारियाँ डिटेल्स में समझ में आएगा, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप आपको सभी जानकारियाँ समझाता हूँ। तो जरूर जरूर आप लोग स्किप मत कीजिएगा वीडियो को, जिससे कि आप लोग को हानि पहुँचने वाला है। सबसे पहले साथियों यहाँ पर मुझे अपडेट देना है कि कौन से यहाँ पर कैटेगरी में कंपटीशन ना के बराबर है उसके बारे में। देखिए इसके बारे में जानकारी थोड़ी बहुत मैंने कल भी दिया था, पर क्या हुआ था कि कई सारे लोग यहाँ पर स्किप करके वीडियो देखे तो इसी कारण से उन्हें समझ में नहीं आया था। देखिए सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ, ये सूचना है जो कि एएनएम, एएनएम अठासी सौ तिरपन का है। अठासी सौ तिरपन जो कि संविदा पर हाल ही में भर्ती आई थी। इसके अनुसार से यहाँ पर मैंने जानकारी बताया था कि देखिए जैसा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बत्तीस पर चयन किया गया है और वही बत्तीस पर यहाँ पर आप मान के चलिए यहाँ पर उनका लिस्ट भी बनाया गया है। उसी प्रकार से यहाँ पर आप एक तरीके से कह सकते हो, अगर मान के चलिए इनका बत्तीस दशमलव निन्यानवे पर दिया गया और बत्तीस दशमलव निन्यानवे पे इन लोगों का यहाँ पर आप कह सकते हैं मेरिट बना है, क्योंकि सबसे पहले ऊपर देख लीजिए ये जो कि इधर का नंबर होगा वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी कि काउंसलिंग पर कितने नंबर पर बुलाया जा रहा है, और इधर है जो कि फाइनल मेरिट लिस्ट को लेकर यानी कि आपका जब नियुक्ति हो जाएगा, मतलब मेरिट लिस्ट में जिन लोगों का भी नाम आ जाता है उन लोगों का नौकरी एकदम तय रहता है। तो इससे आप कह सकते हो कि सबसे पहले तो ये एएनएम की ही आप कह सकते हो कट ऑफ है, जिससे कि आप लोग को रिसेंटली पता चल सकता है कि क्या आ, आ, जो कि आजकल यहाँ पर आप कह सकते हो कंपटीशन चल रहा है एएनएम में। देखिए समझिएगा, आप लोग को बहुत ही आसान तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। तो देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए जो भी दिव्यांग है उन लोग को घबराना नहीं है। मैं पहले से ही बताता आ रहा हूं कि दिव्यांग लोग हैं जो भी आप लोग को घबराना नहीं है। आप कोई भी दिव्यांग लोगों में कैटेगरी उठा लीजिए, चाहे वो तैंतीस नंबर का हो चाहे वो बत्तीस नंबर का हो। देखिए बत्तीस नंबर पर इन लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बुलाया गया है और बत्तीस दशमलव पचास पर मेरिट बना लिया गया है। यानी कि आप एक तरीके से कह सकते हो जिन लोगों ने भी आवेदन किया है उन लोगों को यहाँ पर जो कि लगभग नौकरी हो गया, क्योंकि आप अगर सीबीटी टेस्ट में किन्हीं का भी नंबर उठा करके देख लीजिए, तीस से ऊपर सभी का सीबीटी टेस्ट में है। सौ नंबर का एमसीक्यू क्वेश्चन है जहां पर कि सभी तीस आराम से इजीली बनाए हुए हैं और तीस नंबर सभी का सीबीटी टेस्ट में दिया हुआ है। यानी कि एक तरीके से ये कह सकते हो ये कट ऑफ नहीं है। जिन लोगों ने भी आवेदन किया है दिव्यांग में उन सभी का जो कि ईजिली ये तरीके से आप कह सकते हो कि उन लोगों को चयनित कर लिया गया है। अगर आप यहाँ पर पीडब्ल्यूडी में देखिए या फिर पीडब्ल्यूडीडी में देखिए, दोनों में वही सेम होने वाला है। और अगर आप यहाँ पर, आप लोग यहाँ पर भी देखिए पीडब्ल्यूडी में, तो यहाँ पर देखिए बत्तीस पर ही और बत्तीस पर फाइनल मेरिट भी बना है। तो ये तो आप लोग जो कि हो गया दिव्यांग लोगों का। कुछ कैटेगरी भी है जहाँ पर भी ऐसा कुछ देखने को मिला है। सबसे पहला वो कैटेगरी आ जाता है दोस्तों एसटी कैटेगरी। एसटी कैटेगरी वाले जान लीजिए, देखिए एसटी कैटेगरी में एफ देखिएगा, क्योंकि देखिए एएनएम में सभी के सभी फीमेल महिलाएं ही रहते हैं, कोई भी पुरुष आवेदन नहीं करते हैं, इसी कारण एसटी एफ देखिएगा। तो देखिए एस टी एफ यानी कि एस सी जो कि एस टी और एस टी एफ यानी कि फीमेल वाले, तो यहाँ पर उन लोगों को बत्तीस नंबर पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बुलाया गया और बत्तीस नंबर पर ही उन लोगों का मेरिट बन गया। यानी कि आप कह सकते हो कि एस टी कैटेगरी में फिर से आपको यही देखने को मिलेगा, फिर से आपको यही देखने को मिलेगा कि जिन लोगों को भी डॉक्यूमेंट बुलाया जाएगा, लगभग आप मान के चल सकते हो कि उन लोगों का यहाँ पर नियुक्ति दे दिया जाएगा, क्योंकि इन लोगों की संख्या कम है, कंपटीशन कम है। ज़्यादा कंपटीशन तो आप जनरल कह सकते हो, और उसके बाद जनरल के बाद बीसी कैटेगरी में ही सबसे ज़्यादा कंपटीशन है। उसके बाद अगर बात करें तो ईबीसी में होगा, उसके बाद ईडब्ल्यूएस और उसके बाद आप का जो कि एससी और एसटी का होगा। अगर आप यहाँ पर एससी का भी देखिए दोस्तों, एससी फीमेल का भी आप अगर यहाँ पर देखिएगा जो कि स्कोर, तो यहाँ पर एससी फीमेल के लिए बत्तीस नंबर पर यहाँ पर इन लोगों को चयन किया गया और बत्तीस नंबर पर ही लास्ट में रिजल्ट भी जारी किया गया है। यानी कि जो लोग भी एससी में फीमेल में आवेदन किए होंगे उन लोगों का नौकरी बहुत ही ईजिली तरीके से संविदा में हो गया। और कल भी के डेट में भी मैंने यही बताने का कोशिश किया था कि दोस्तों देखिए अठासी सौ तिरपन में कुछ इस प्रकार से कट ऑफ जारी किए गए थे, यानी कि आप लोग का इस बार भी कुछ मिलता जुलता रह सकता है, क्योंकि देखिए इसमें थोड़ा बहुत सीटें बढ़ा है। देखिए सबसे पहले तो यह भर्ती दस हज़ार की ये भर्ती है, लेकिन इसमें आवेदन करने की संख्याएं को भी बढ़ाया गया है, क्योंकि देखिए आप ही देखिए अगर जो भी संविदा पर कार्य कर रहे हैं अठासी सौ तिरपन वाले भी इसमें आवेदन करेंगे, चाहे वो आठ सौ पैंसठ में कार्यरत है वो भी यहाँ पर आवेदन करेंगे, क्योंकि ये भर्ती परमानेंट है। तो थोड़ा बहुत यहाँ पर लोगों का संख्या बढ़ाएगा, ये एकदम निश्चित है। लेकिन आप लोग को जो भी एससी में आते हैं और एसटी में आते हैं और जो भी दिव्यांग है उन लोगों को कोई भी घबराना नहीं है कि आप लोग का चयन नहीं होगा या फिर जो भी, आप लोग निश्चित रहिए आप लोग का नौकरी हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। इसके लिए तो मैंने बताया हूँ। साथ ही में दोस्तों एक नंबर को लेकर के एक बड़ी अपडेट यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर मैं आपको बताने वाला था कि Mobile no. को लेकर के, देखिए आपको एक बड़ा अपडेट यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ। बीटीएससी ने ये स्पष्ट रूप से समझा दिया गया है कि विज्ञापन, जैसा कि यहाँ पर आप अगर ग्यारहवें पॉइंट पर देखिए, उसके नीचे पॉइंट पर, तो देखिए बताया गया कि इस विज्ञापन के सभी संबंधित सूचनाएं, चाहे वो आपके जो भी आपकी नोटिस आते हैं, कोई भी रिजल्ट आता है, कोई भी यहाँ पर प्रकाशित किया जाता है, वो आपको B T S C dot B I H dot N I C और जो कि परीक्षा dot N I C dot in, दो की दो वेबसाइट बी टी एस सी के ऑफिशियली हैं, वही दोनों पर प्रकाशित किए जाएंगे। और अतः यहाँ पर अगर बताया गया कि अगर आप वेबसाइट को लगातार विजिट करते रहिए, यहाँ पर बताया गया कि आप वेबसाइट का यहाँ पर सतत निरीक्षण करते रहिएगा। साथ ही में अलग आ, समाचार पत्रों यानी कि आपको अखबार हो गए प्रकाशित किए जाएंगे। और यहाँ पर स्पष्ट रूप से समझाया गया है दोस्तों कि एसएमएस, जी हाँ साथियों, एसएमएस अथवा ईमेल आईडी।
के माध्यम से अभ्यर्थियों को सूचित किए जाने का जो कि यहाँ पर बताया गया कि वैधता नहीं है। और बताया गया कि वैधता नहीं है। तो यहाँ पर आप लोग को एक बात समझ लेना है कि हो सकता है कि आपको जीमेल आईडी पर जैसे कि रिजल्ट जारी होगा, अब रिजल्ट जारी होगा तो उन लोगों को काउंसलिंग में बुलाए जाएंगे। हो सकता है, यहाँ पर मैं हंड्रेड परसेंट श्योर तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन पॉइंट में बताया गया बारहवें नंबर पॉइंट पर कि आपको ईमेल आईडी के माध्यम से और यहाँ पर एसएमएस के माध्यम से हो सकता है कि आपको सूचित ना किया जाए। आपका जो भी सूचना है वो आपके ऑफिशियली साइट और यहाँ पर आपके कुछ समाचार पत्रों में ही प्रकाशित किए जाएंगे। ये बीटीएससी के ऑफिशियली विज्ञापन में लिखा गया। तो आप लोग एक बार ध्यान दे दीजिएगा इस सब बातों को, क्योंकि कई सारे कैंडिडेट्स रहते हैं जो कि Mobile no. या फिर आप कह सकते हो जीमेल पर अपना या फिर एसएमएस पर देखते रहते हैं कि कोई सूचना आया है या नहीं आया है। तो देखिए नहीं भी आ सकता है, ये आप समझ लीजिए, क्योंकि अगर आप हाल ही का देखिए स्क्रूटनी का, तो किन्हीं लोग को भी कोई भी मैसेज बीटीएससी के माध्यम से नहीं आया था कि आप लोग ये स्क्रूटनी लिया गया है, आप में स्क्रूटनी में चयन किए हुए हो, आप लोग एक बार देख लीजिए खोलकर, ऐसा कोई भी किसी को मैसेज नहीं आया। हो सकता है इन फ्यूचर में भी ना आए, तो इसी कारण से मैं पहले ही आपको आगाह कर देना चाहता हूं। ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों आपको हमारे चैनल पर जैसे ही रिजल्ट जारी किया जाता है, जैसे ही काउंसलिंग के लिए सूचनाएं जारी किए जाते हैं, सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। तो चैनल पर अभी तक नए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब फर्स्टली कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये सभी अपडेट्स मैं आप लोग को देखिए पूरा विज्ञापन मैंने पढ़ चुका हूँ, जो भी यहाँ पर जानकारी हुआ मैं यहाँ पर आप लोग को बताया। अगर कोई भी यहाँ पर जानकारी आपसे गलती हो रही है तो मैं आपको तुरंत से तुरंत बताने की कोशिश करूँगा, तो निश्चित रहिएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो नीचे कमेंट करके अपने जो कि जानकारी जरूर जरूर लिखिएगा। अगर आपको क्या लगता है आपके क्या अगला जो कि टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए, नीचे कमेंट में जरूर जरूर जानकारी दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, thank you for watching video, धन्यवाद, मिलते हैं।